जैसे जैसे आमेर खान की फिल्म लाल सिंग चड़ा की रिलिज नस्दीक आते जारी है वैसे वैसे इस फिल्म को लेकर तरह तरह के खुला से हो रहे हैं इस वक्त क्यारके ने कुछ स्क्रिंशॉट शेयर किये हैं सिनेमा घर का जिसमें लाल सिंग चड़ा की कॉर्पोरेट बुकिंग करवाई जा रही है जिसे फेक बुकिंग बताई जा रही है कि एक ही तरह के पैटन पर अलग-अलग शो की टाइमिंग को बुक किया गया है और एक ही तरह से भरेवे नजर आ रहे हैं और इसे जान पुछ कर इसलिए दिखाया जा रहा है ताकि यह दिखाया जा सकी कि लाल सिंग चड़ा की एडवांस बुकिंग हो रही है और फिल्म सुपर डूपर हिट है लोगों ने भले ही बॉयकाड का ट्रेंड चलाया हो लेकिन लोग आमिर खान को प्यार करने आ रहे हैं और यह फिल्म अपने आप में बहुत ही सुपर डूपर हिट है और होकर रहेगी क्योंकि इस फिल्म की एडवांस बुकिंग जो है वो आठ करोड तक पहुच गई है और रक्षा बंदन की एडवांस बुकिंग नहीं हो रही है त तो आमिर ने जो भी पीके में काम किया था वो सही किया था कुछ गलत नहीं था इसलिए लोग समर्तन कर रहे है यह तो बस भक्तगण है और जो आमिर खान के विरोधी है और जो बॉल्यूट विरोधी है वही लोग इस तरह का ट्रेंड चला रहे हैं बाकि आमिर खान से किस हमें तो टिकट चाहिए किसी भी तौर पर अगर ऐसा है वाकई में तो वो कौन से बेगूफ लोग हैं जो टिकट के लिए मार्क इट करें सिनेमा गरों के बाहर या ऑनलाइन बुकिंग होती है ठाकर कर लो इतने पैसे हैं तो लेकिन हमारे आके थेटर्स तो पूरे खाली कुछ लोग हैं जो सिनेमा को नफरत करते हैं वही लोग इस फिल्म का बॉयकॉट करें बाकि आप लोगों की क्या रहा है कोमेंट करके बताएं कि क्या वाकई में अमेर खान की फिल्म लाल सिंग चड़ा की फेक बुकिंग की जा रही है